दोस्तों, आपने ये कहावत तो सुनी ही होगी कि गंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या। ऐसा ही हाल कुछ है बॉलीवुड के इन सितारों का, जिनके सर पर बाल तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन ये फीस चार्ज करते हैं करोड़ों में। और तो और बॉलीवुड में कई ऐसे अभिनेता भी हैं जो आज देखने में तो ऐसे लगते हैं जैसे मानो कितने हैंडसम और चार्मिंग हो, लेकिन अगर आप इनकी असलियत जानोगे तो ये असल जिंदगी में टकले हैं। जी हाँ, आपके कानों ने बिल्कुल सही सुना, टकले, यानी कि मतलब पूरे के पूरे गंजे। वैसे कौन कौन है वो अभिनेता जानना चाहते हो ना, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहें। साथ ही अगर आप बॉलीवुड की फिल्में देखते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक तो बनता ही है मेरे दोस्त, क्यों सही कहा ना। वैसे दोस्तों, हम सभी सबसे पहले जिस अभिनेता की बात करने वाले हैं उसका नाम तो सुनकर पहले आपकी तो आंखें खुली की खुली रह जाएंगी और आपके मुंह से बस यही निकलेगा, चल झूठी। ऐसा क्यों? तो चलो मैं आपको उसका नाम बता ही देती हूँ। उसका नाम है रणबीर कपूर। जी हाँ, रणबीर कपूर बॉलीवुड के सबसे कम उम्र वाले एक्टर के तौर पर भी उनको जाना जाता है। लेकिन आपको ये बात कर जानकर हैरानी होगी कि उन्होंने अपनी बेहद ही कम उम्र में ही अपने सर के बाल पूरी तरह से खो दिए थे और आज जो आप रणबीर कपूर के माथे पर बाल देखते हैं वो पूरी तरह से नकली हैं। जी हाँ, मुझे पूरा यकीन है कि इस बात पर आपको विश्वास नहीं कर रहे होंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं जो आप रणबीर कपूर के सर पर बाल देख रहे हो दरअसल वो आर्टिफिशियल तरीके से हेयर ट्रांसप्लांट करके लगाए गए हैं। दोस्तों, ये उस वक्त की बात है जब रणबीर कपूर बॉलीवुड में धीरे-धीरे अपने पैर जमा रहे थे। जैसे ये बॉलीवुड में अपने पैर जमाते जा रहे थे वैसे वैसे इनके बाल भी गिरते जा रहे थे और हालात तो यहाँ तक आ गए थे कि साल 2007 में जब रणबीर कपूर की फिल्म अजब प्रेम की गजब कहानी आई तब तक उनके माथे पर बाल इतने कम हो गए थे कि उनके माथे की स्किन को साफ-साफ देखा जा सकता था। फिल्म की शूटिंग खत्म होने के तुरंत बाद ही रणबीर कपूर ने हेयर ट्रांसप्लांट करवा लिया। आप इस तस्वीर में भी साफ-साफ देख सकते हैं पहले और अब में कितना अंतर है। दोस्तों, हमारी इस लिस्ट में है बॉलीवुड के भाईजान यानी कि salman khan भी शामिल हैं। वैसे तो दोस्तों आपने ऐसी बहुत सी खबरें सुनी होंगी कि salman khan फिल्मों में जो अपनी बॉडी दिखाते हैं वो बिल्कुल ही नकली है। लेकिन एक बात और हम आपको बता दें कि जो आप फिल्मों में salman khan के सर पर लहराते हुए बाल देखते हो वो भी नकली हैं। जब salman khan अपने करियर की शुरुआत कर रहे थे उसी वक्त ये गंजेपन का शिकार होना शुरू हो गए थे और हालात इतने बिगड़ गए थे कि उनके बाल दिन प्रतिदिन गायब होते चले जा रहे थे। और अब एक तरफ salman khan का कार्य था और दूसरी तरफ उनके बालों के सर से दूरी बना लेना। salman khan के कुछ करीबी बताते हैं कि salman khan अपने बालों को लेकर इतनी तेजी से गायब होता देख डिप्रेशन में चले गए थे, क्योंकि ये बात बहुत अच्छे तरीके से वो जानते थे कि इंडस्ट्री में वो अपने कदम बिना बालों के तो बिल्कुल भी नहीं जमा सकते। जिसके बाद आखिरकार salman khan को भी हेयर ट्रांसप्लांट का सहारा लेना पड़ा। तो अगर हम आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दें कि salman khan अब भी अपने बालों के लिए समय-समय पर विदेशों की यात्रा करते रहते हैं। अच्छा, एक बात बताओ, हंसना किसे पसंद नहीं है? जी हाँ, सही बात है, सभी को हंसना पसंद है और जब इंसान हंसता है तभी तो उसके अंदर एक अलग सी एनर्जी आती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस सबको हंसाने वाले कॉमेडी के किंग कपिल शर्मा के भी बाल नकली हैं? चलो आपको बताते हैं उनके बारे में भी। वैसे तो आपने अब तक कपिल शर्मा को जितनी बार भी देखा है तो आपने उन्हें अक्सर लहराते लंबे काले बालों में ही देखा है, लेकिन दोस्तों, जिस कपिल शर्मा को आज आप देखते हैं, वो कपिल शर्मा बहुत साल पहले ही गंजेपन का शिकार हो चुके हैं। दोस्तों, ये बात है आज से कुछ साल पहले की, जब कपिल शर्मा के स्ट्रगल की बात करते हुए कुछ प्रशंसकों ने कपिल शर्मा की पुरानी फ़ोटोज़ को सोशल मीडिया पर अपलोड करना शुरू किया, जिससे वो ये बताना चाहते थे कि दरअसल कपिल शर्मा इतने स्ट्रगल के बाद इस मुकाम पर पहुँचे हैं। तो वहीं कुछ लोगों ने इनकी फ़ोटोज़ पर ध्यान देने से गौर किया, जिसमें उन्होंने देखा कि कपिल शर्मा के सर पे तो बाल बहुत कम बाल हैं और तो और सामने से देखने में तो ये पूरे गंजे नज़र आते हैं। फिर क्या, ये तो आप सभी जानते हैं, जो दिखता है वही बिकता है। ऐसा ही कुछ कपिल शर्मा के साथ भी हुआ। लोगों ने उनके स्ट्रगल के बारे में जानने में कोई इंटरेस्ट दिखाया नहीं, सबका ध्यान गया तो बस उनके बालों पर, और चारों तरफ़ सिर्फ़ एक ही बात हुई, वो भी उनके बालों की। जिसके बाद कपिल शर्मा के एक करीबी ने बताया कि कपिल शर्मा बहुत कम उम्र में ही गंजेपन का शिकार हो गए थे, जिसके बाद कपिल शर्मा को फिल्मी दुनिया में अपना करियर बनाने के लिए हेयर ट्रांसप्लांट का सहारा लेना पड़ा। वैसे आप इस तस्वीरों में फ़र्क तो साफ़ साफ़ देख सकते हो। चलो अब बात करते हैं गोविंदा की। हम आपको बता दें कि बॉलीवुड के इस अभिनेता के बारे में अपने जमाने में ये बहुत बड़े सुपरस्टार थे गोविंदा, जिन्होंने एक समय पर बहुत ही लंबे समय तक बॉलीवुड पर राज किया। यहाँ तक कि गोविंदा ने अपने टाइम में इतनी अधिक सुपरहिट फ़िल्में दी हैं, जिसकी वजह से ये बॉलीवुड में ऐसे अभिनेता बन गए जिसने एक साल में चौदह फ़िल्मों को पूरा किया हो। एक वक्त इनकी ज़िंदगी में ऐसा भी आया जब गोविंदा की उम्र बत्तीस साल की थी और उनके बालों ने उनका साथ देना छोड़ दिया था। नतीजा ये हुआ कि लंबे समय से गोविंदा बॉलीवुड में राज कर रहे थे, उन्हें बॉलीवुड के किनारे होना पड़ा और तो और उनके गायब होते हुए बालों की वजह से। यहाँ तक कि उन्होंने अपने बालों के गायब होने की वजह से उन्हें बॉलीवुड में काम मिलना भी बंद हो गया, जिसके बाद उनके करीबी दोस्त यानी कि बॉलीवुड के भाईजान salman khan ने गोविंदा को भी हेयर ट्रांसप्लांट करवाने का सुझाव दिया था, जिसके बाद गोविंदा ने भी समय के रहते हुए बालों को हेयर ट्रांसप्लांट करवा लिया। लेकिन लंबे समय से बॉलीवुड से गायब रहने की वजह से गोविंदा को बॉलीवुड में काम मिलना बंद हो गया और आज आप जो गोविंदा के माथे पर बाल देखते हो वो सब नकली हैं। अब जो हम जिसकी बात करने वाले हैं उसकी बात हम कुछ अलग तरीके से करते हैं। सबसे पहले हम इस डायलॉग को सुनते हैं।
शराब में नहलाने से नकली हीरे असली नहीं हो जाते। जिस तरह गंगा में नहाने से गधे इंसान नहीं हो जाते।
क्यों समझ गए ना मैं किसकी बात कर रही हूँ? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, मैं बात कर रही हूँ बॉलीवुड के एंग्री यंग मैन की, यानी कि अमिताभ बच्चन की। दोस्तों, आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि अमिताभ बच्चन बुढ़ापे में गंजे नहीं हुए, बल्कि अमिताभ बच्चन अपनी भरी जवानी के दौर में ही अपने सारे बाल खो चुके हैं। लेकिन बॉलीवुड में अपने आप को बनाए रखने के लिए अमिताभ बच्चन ने समय रहते हुए अपने बालों का ट्रांसप्लांट करवा लिया। ये बात सन उन्नीस सौ निन्यानवे के आसपास की है, जब अमिताभ बच्चन फ़िल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ की शूटिंग कर रहे थे और उससे पहले ही अमिताभ बच्चन के बालों ने उनका साथ छोड़ना शुरू कर दिया था, जिसके बाद अमिताभ बच्चन ने इस फ़िल्म की शूटिंग के तुरंत बाद ही अपने माथे पर विग लगाना शुरू कर दिया।
वैसे दोस्तों, आज के टाइम में आप में से कई लोग ऐसे होंगे जिन्हें बाल झड़ने की समस्या जरूर होगी, या फिर कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनके बाल बहुत ज्यादा अब तक गिर भी चुके होंगे। और तो और ये समस्या आज के टाइम में तो आम सी बात हो गई है, लेकिन आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। आप लोग बस अपने खान पान को थोड़ा सा चेंज कर लें और फिर क्या, आपके बाल भी गिरने से रुक जाएंगे और आपके बालों में जो आपका लुक आएगा उसे देखकर आप भी बोलेंगे क्या बात है। वेल, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि सब्सक्राइब का बटन तो बिल्कुल फ्री है।